कोरिया जिले के वनांचल क्षेत्रों के जंगलों में लगी आग को वन विभाग के अधिकारी काबू पाने में फिसड्डी साबित हो रहे हैं। वन विभाग के आंकड़ों के अनुसार आग में अभी तक लाखों मूल्य की वन संपदा जलकर खाक हो चुकी है, लेकिन वन विभाग के अधिकारियों की आँखों पर पट्टी बंधी हुई है। आग को बुझाने में किसी प्रकार का कोई भी प्रयास नहीं किया जा रहा है।
वन विभाग के कर्मचारियों के हड़ताल में होने से जंगलों में आग लग रही है और उसे बुझाने में वन विभाग के अधिकारी नाकाम हैं। भीषण गर्मी और महुआ का सीजन होने के कारण जंगलों में अज्ञात व्यक्तियों द्वारा आग लगाया जा रहा है। वन कर्मचारियों के हड़ताल में होने से जंगलों की रक्षा नहीं हो पा रही है। ऐसे में ही आग की लपटों में आकर छोटे बड़े वृक्ष जलकर खाक हो रहे हैं, लेकिन आग को बुझाने के लिए वन परिक्षेत्रों के अधिकारी सो रहे हैं।
हम आज आए हुए हैं कोरिया ज़िले के अंतर्गत आने वाला क्षेत्र चिरमिरी में, जहां पर देख सकते हैं यहां पर सागौन प्लांट पर किस तरह आग लगा हुआ है और छोटे-छोटे सागौन के जो प्लांट हैं वो किस तरह आग की लपटों के अंदर झुलस चुके हैं। लेकिन वन विभाग के अधिकांश कर्मचारी अपने बारह मांगों सूत्रों को लेकर हड़ताल पे होने के कारण आग बुझाने के लिए कोई भी कर्मचारी मौके पर नहीं है। लेकिन अब ये देखना पड़, पड़ रहा है कि आखिर में जो आग लगी है इस आग को बुझाएं कैसे, जो जंगलों को नष्ट करता जा रहा है। जो कि आग जो लगा हुआ है ये आग अज्ञात व्यक्ति के द्वारा लगाई गई है। आप देख सकते हैं कैसे झुलसे हुए वृक्ष हैं, हर तरफ ये आपको आग की लपटे में झुलसे हुए वृक्ष नजर आएंगे। लेकिन यहाँ के जो डिप्टी रेंजर हैं उनको अवगत कराने पर भी वो मौके पर यहाँ पर नहीं पहुँच रहे हैं, ना ही देख रहे हैं। फ़ोन भी लगाते हैं, उनका फ़ोन आउट ऑफ कवरेज आता है और स्विच ऑफ बताता है। लेकिन अब देखना ये है कि इन वृक्षों को जो आग लगे हुए हैं, जहाँ जहाँ अभी आग और लगे हुए हैं, उनको कैसे बचाएं, उस आग को कैसे बुझाया जाए।
वन कर्मियों की हड़ताल को जल्द से जल्द समाप्त करने की जरूरत है ताकि आग से जंगलों की रक्षा हो सके। ग्रैंड ACN news के लिए कोरिया से मनोज श्रीवास्तव की रिपोर्ट।